और मैं दिल्ली की जनता से कहना भी चाहता हूं, आपने कहा था ना, जो बात आप आज कह रहे हैं, पहले भी कहा था, दिल्ली की जनता ने 2020 में कहा कि अरविंद केजरीवाल मेरा बेटा, मैसिव मैंडेट दिया।
चलिए वो तो देखेंगे।
आप अरविंद केजरीवाल जी को जेल में भेज दिया, दिल्ली की जनता तो मुंहतोड़ जवाब ना केवल दिल्ली पूरे देश में देगी, क्योंकि लोकतंत्र तानाशाही से नहीं चलता है। अरे आप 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 चुनाव लड़ो, लड़ो शिक्षा के मुद्दे पे, लड़ो स्वास्थ्य के मुद्दे पे, है हिम्मत तो लड़ो बेरोजगारी के मुद्दे पे लड़ो, अगर हिम्मत है महंगाई के मुद्दे पे नहीं लड़ेंगे, 400 पार कैसे करेंगे?
अरे नकली दवाई बेच बना के बेच दिया पूरे दिल्ली के अस्पतालों में, दवाई की बात कर रहे हैं आप।
सभी अपोजिशन को, हाँ, नकली दवाई, नकली दवाई, नकली दवाई बिकवा करके कंपनी से चंदा लेंगे ये, नकली दवाई, नकली दवाई बिकवा करके
बिलो क्वालिटी मेडिसिन बेची है दिल्ली के दवा अस्पतालों में, उसमें भी घोटाला कर दिया। लोगों की जान से खेलते हैं आप, लोगों की जान
एक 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 एक
ये कंपनियों से चंदा लेंगे ये।
से खेलने वाले कहते हैं कि स्वास्थ्य अच्छा कर दिया।
तो इस तरह से, इस तरह से बड़ा अच्छा याद रहेगा। देखिए आज एक एक बात आलोक जी याद दिला रहे हैं।
बिलो क्वालिटी मेडिसिन सप्लाई किया आपने दिल्ली के अस्पतालों में, क्या ये सच नहीं है?
फार्मा कंपनियों के नकली दवाई मार्केट में बिकवा करके चंदा 745 करोड़ रुपए ले लिया इन्होंने।
वो भी अलग घोटाला है, वो भी अलग घोटाला है भाई, वो भी अलग घोटाला है।
भाई सनातन सनातन की बात करते हुए गै मा, गौ मांस के व्यापारी चंदा ले लिया इन्होंने।
किसके पास था स्वास्थ्य? स्वास्थ्य किसके पास था? अब सनातन पे आ गए, अब सनातन पे आ गए, नानी भूल गए।
तो शर्म तो इनको आना चाहिए था, शर्म ये नहीं आएगी, शर्म नहीं आएगी, बातें बड़ी बड़ी करेंगे।
मेरी नानी कहती थी मैं उस जगह नहीं जाऊंगी जो मस्जिद तोड़ के बनाई गई। अब सनातन पे आ गए, नानी को भी भूल जाओगे।
देखो तानाशाह डरपोक होता है और इस देश कभी तानाशाही को बर्दाश्त नहीं किया है।
अरे आम अराजक पार्टी यार, किस किस को भूलोगे आप लोग? नानी को भूल जाते हो, स्वास्थ्य मंत्री को भूल जाते हो, शिक्षा को भूल जाते हो, करते क्या हो आप लोग?
ये आर, ये गाना गाते रह जाएंगे, जनता औकात बताएगी, चिंता नहीं करना।
अरे हम गाना नहीं गाएंगे, दिल्ली की जनता आपकी असलियत देख रही है कि 4 लाख का
ये ईडी के जरिए, सीबीआई के जरिए, IT के जरिए चुनाव लड़ने की कोशिश कर रहे
लेकिन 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 लेकिन
कमोड चाहिए टॉयलेट
हैं ना।
एक
जाने के लिए, 8
ये
एक सेकंड एक सेकंड, मैं कुछ
लाख के पर्दे चाहिए,
ईडी, सीबीआई,
फैक्ट्स की बात रखना चाहता हूं।
सीसमहल मिस कर रहे हैं।
IT से जनता नहीं डरती है।
एक second, Sanjeev Sanjeev Jha, all said and done, all said and done. देखिए तू तू मैं मैं में नहीं पड़ना चाहिए। मेरा फिर निवेदन है कि एक एक करके आप दोनों अपनी टर्न पे बोलिए और मेरे निवेदन को सभी स्वीकार करें। देखिए, ईडी ने कोर्ट के सामने के कविता के चार्टर्ड अकाउंटेंट बुच्ची बाबू और राघव मुंगटा के बीच चैट को भी कोर्ट के सामने रखा है और यह बहुत इंपॉर्टेंट चैट है, व्हाट्सएप चैट। इस सपोर्ट में बुच्ची बाबू का वो बयान भी कोर्ट में सामने रखा गया है जिनमें उन्होंने माना था कि उसकी और अन्य लोगों के बीच नई आबकारी यानी एक्साइज पॉलिसी को लेकर बातचीत हुई है और ईडी ने अपने रिमांड पेपर में इसका खुलासा भी किया है कि के कविता के चार्टर्ड अकाउंटेंट सीए बुच्ची बाबू, बुच्ची बाबू मैं दोबारा नाम रिपीट कर रहा हूं, उन्होंने बताया कि बीआरएस नेता की अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया के बीच पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग थी। और आप बताइए, एक्साइज पॉलिसी जो पहले कैबिनेट से अप्रूव होनी चाहिए उसके पॉइंटर्स कैसे थे के कविता के सीए के पास, बुच्ची बाबू के पास? व्हाट्सएप चैट में रिवील हो रहा है ये। तो इसका इस, ये ये कोर्ट के अंदर आई है, ये कोई ईडी सूत्रों की जानकारी नहीं है, ये कोर्ट की जानकारी है। संजीव झा जी,
मैं बता दूं, देखिए ये पूरी, पूरी जो कहानी है, ये सारी कहानी अप्रूवर के बेस पे है। मटेरियल रिकवरी क्या है, डेढ़ साल में हजार एम्प्लॉय इनके सीबीआई ईडी के अधिकारी 500 जगह छापा मार के सब्सटेंशियल रिकवरी नहीं है, प्रोसीड ऑफ क्राइम ही नहीं है, ये तो ट्रायल में निकल जाएगा।
व्हाट्सएप चैट
मैं कहता हूं है हिम्मत तो डेढ़ साल से इन्वेस्टिगेशन ही क्यों कर रहे हैं, ट्रायल पे आ जाइए। सात सप्लीमेंट्री चार्जशीट जमा कर लिए, ट्रायल पे आने की हिम्मत नहीं हो रही है, क्योंकि ट्रायल में कुछ है नहीं।
नहीं, पर आप मुझे बताइए कि आबकारी नीति, नहीं नहीं, एक एक सवाल, एक सवाल, एक एक सवाल, आबकारी नीति के पॉइंटर्स कैसे बुच्ची बाबू के पास पहुंचे?
अप्रूवर के बयान पे
दिल्ली की आबकारी नीति थी के कविता के सीए के पास कैसे पहुँचे और की कविता ईडी ने अरेस्ट कर रखी है इसी मामले पे।
ये ये अप्रूवर की कहानी है। एक बात बताइए, एक बात बताइए कि दो व्यक्ति आपस में चैट कर रहा है, हद, हद हो गया।
तो अप्रूवर की कहा, अप्रूवर कौन है? अप्रूवर कौन है? एक सौ चौसठ में जिसका बयान हुआ हुआ है,
ये
और इसी अप्रूवर पे कल ही फटकार लगाई है कि अगर आप अप्रूवर पे सवाल उठाते हैं तो आप कोर्ट की प्रणाली पर सवाल उठाएँगे।
अप्रूवर इसमें ये सारी बातें आपने जिसको जिसको हाँ, तो फिर हमारा काउंटर सवाल यह है कि 1970 के जजमेंट में अप्रूवर को सुप्रीम कोर्ट ने अनवर्दी फ्रेंड कहा, तो फिर मैं कहता हूँ क्या हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस के जुडिशियल माइंड पे जुडिशियल जजमेंट सवाल खड़ा कर रही है? ये debate को कहाँ से कहाँ ले जाना चाहते हैं आप?
नहीं, मैं, चलिए मैं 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 सारी आपकी सारी बातों को ऊपर रखता हूं।
डेढ़ साल में, डेढ़ साल में, डेढ़ साल में
मेरा सवाल है एक्साइज पॉलिसी बुच्ची, एक्साइज पॉलिसी के पॉइंटर्स बुच्ची बाबू के पास कैसे पहुँचे? के कविता के सीए के पास कैसे पहुँचे?
हम कहते हैं भाई ये एस्टेब्लिश करो ना।
क्या कैसे पहुँच सकते हैं?
ये मैं कहता हूं अच्छा ठीक है, मैं मान लिया आपकी बात, अगर ये एस्टेब्लिश हो, मैं मान लिया अमीश भाई, अमीश भाई मैं, अमीश भाई मैं मान गया, मैं मान लिया आपकी बात, पर ईडी जो सूत्र के हवाले कह रही है वो ट्रायल क्यों नहीं ला रही है, क्यों इन्वेस्टिगेशन फिर कर रही है?
नहीं, ये तो मैं तो मैं ईडी के सूत्रों से नहीं बता रहा, मैं कोर्ट, जो कोर्ट में लिखा गया है उसको बता रहा हूं। ठीक है, ठीक है, okay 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 okay.
हो गया ट्रायल complete, Trial शुरू करो। अगर इन्वेस्टिगेशन complete हो गया तो ट्रायल शुरू करो ना, क्यों नहीं कर रहे हो?
Satyaprakash Mishra, क्या ये इतना सरल है जितना दिखाई दे रहा है?
कहानी क्यों बना पाया कर रहे हो?
ओके ओके। सत्यप्रकाश मिश्रा, क्या ये इतना सरल है जितना दिखाई दे रहा है?
इतना सरल नहीं है, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है। इस बात को आम आदमी पार्टी बिल्कुल नहीं समझेगी और न समझने के लिए तैयार है, क्योंकि उसके पूरे के पूरे चेहरे से नकाब उतर गया है। केजरीवाल जो वो कट्टर ईमानदार का एक झंडा बुलंद कर घूमते थे, कल जो हाईकोर्ट ने उन पर टिप्पणी की है, बहुत खतरनाक टिप्पणी है। वो आज तक किसी सिटिंग मुख्यमंत्री के खिलाफ मैंने अपने राजनीतिक जीवन में नहीं देखा। केजरीवाल और उनकी आम आदमी पार्टी भ्रष्टाचार में डूबी है, ये जब तक सुप्रीम कोर्ट तक तय नहीं हो जाएगा तब तक ये नहीं मानेंगे। और मुझे यकीन है कि शायद उसके बाद वो कहेंगे इंटरनेशनल कोर्ट भी जाऊँगा जी। एक ऐसा व्यक्ति जो 5 अप्रैल 2011 को इस देश में ईमानदार राजनीति के लिए बैठा था कि लोकपाल ले आओ, फिर लोकपाल जब नहीं बना पाए तो इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि वो असफल साबित हो रहे थे और कांग्रेस पार्टी सरकार गिराने वाली थी, जिस कांग्रेस के लिए आप बच्चों की कसम खा के घूमते थे ना संजीव झा, नहीं एक मिनट, यहाँ पे वो कह रहे थे थोड़ी देर पहले कि केजरीवाल ने इस्तीफा दिया है।
जी, लेकिन लेकिन मेरा पॉइंट है कि मेरा मेरा काउंटर सवाल है, इंडिया अलायंस के तमाम घटक दल उनके साथ है। अखिलेश यादव ने बोला कि अरविंद केजरीवाल के साथ जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, ये अरे, अरे, अ, अ, ये अखिलेश जी ने बोला।
ये ये राजनीतिक ये राजनीतिक ड्रामा चल रहा है। वो एक केजरीवाल कहते थे ना कि सब मिले हुए हैं जी, तो सब भ्रष्टाचारी वास्तव में मिले हुए हैं, सब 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 भ्रष्टाचार की गंगा में नहाए हैं तो मिले हुए हैं।
ठीक है, अनुराग अनुराग भदौरिया समाजवादी पार्टी के, ठीक है, अनुराग भदौरिया समाजवादी पार्टी के।
देखिए, देखिए,
अनुराग भदौरिया, जो जो कोर्ट की स्टेटिंग कमेंट्स आए हैं, जो जजमेंट आई है, जो ऑर्डर आया है, वो अपने आप में काफी है। ये अखिलेश जी का बयान तीन दिन पुराना है, लेकिन क्या आपको लगता है कि अब आपको भी चीजों को दोबारा सोचना पड़ेगा, क्योंकि ये कमेंट, ये ऑब्जर्वेशंस और ये ऑर्डर अपने आप में बहुत बड़ा है। अनुराग जी।
देखिए, आपका सवाल, हाँ, आपका सवाल दो हिस्सों में है। पहले, पहले एक तीस सेकंड का मैं जवाब दे दूं। आपका शीर्षक था कांटा लगा, बिल्कुल सही, कांटा लगा सरकार की छतरी के नीचे, बेरोजगारों को बेरोजगारी का कांटा लगा, जनता को महंगाई का कांटा लगा, किसान को किसान के सम्मान का कांटा लगा, महिलाओं को अत्याचार का कांटा लगा, और छात्रों को पर्चा लीक का कांटा लगा, और युवाओं को परेशानियों का कांटा लगा, मजदूरों को मजदूरी की कांटा लगा, और विपक्षियों को अन्याय का कांटा लगा, और चंदे के नाम पे जो हुआ इलेक्ट्रल बॉन्ड का कांटा। कितना कांटा निकालोगे अमीश जी, भारतीय जनता पार्टी अपना कांटा, जो जनता को हर वर्ग को इन्होंने जो कांटा लगाया है, वो कांटा जनता वोट के माध्यम से कांटा निकालेगी, उह, और वोट में वोट में कन्वर्ट कर देगी डम। वो कांटा निकालेगी अपने पैर से और वोट के जो बॉक्स होगा ना उसमें बैलेट में दबा देगी ठक से बटन में, वही कांटा इनका खत्म होगा।
कमाल है, मैंने आपको अरविंद केजरीवाल पे बोलने का मौका दिया, आपने उन पे बोलना पसंद नहीं करा, लेकिन डेढ़ मिनट कांटा लगा पे बोल दिया।
अब अब आप बोल रहा हूं, आप बोल रहा हूं, आ, नहीं, आप, आप बोल रहा हूं, आप बोल रहा हूं, आप बोल रहा हूं भाई, मैंने दो हिस्से में बोला था, इस दूसरे हिस्से में बता रहा हूं।
जी बोलिए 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 बोलिए।
देखिए, मैंने कहा ना, भारतीय जनता पार्टी विपक्ष पे अन्याय का कांटा लगा रही है। भारतीय जनता पार्टी अपने जो, अपने जो भ्रष्टाचारी थे, 25 नाम आए थे ना, एक, एक, एक समाचार पत्र में छपे थे ना, 25 नाम के बारे में उनकी इंक्वायरी कैसे मंद पड़ गई, कैसे बंद हो गई, कैसे रुक गई, उन, उन भ्रष्टाचारियों पर जिन पे भारतीय जनता पार्टी आरोप लगाती थी उनको साफ सुथरा कैसे कर दिया, यह भी तो जनता जानना चाहती है ना। तो जनता, भारतीय जनता पार्टी दो नहीं, दो तरह की बातें कैसे कर सकती है? एक 25 लोग विपक्षी नेताओं को जिन पे भ्रष्टाचार का आरोप लगाती थी उनको शामिल कर लेगी, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद विपक्षों पे उंगली उठाएगी।
अच्छा, हाई कोर्ट, मेरा मेरा प्रश्न आपसे यह है कि मेरा प्रश्न आपसे यह है कि high court high court high court की टिप्पणी, हाई कोर्ट की का ऑर्डर, आप उस पर भी सवाल उठा रहे हैं हाई कोर्ट के ऑर्डर पे? हाई कोर्ट ने जो कहा,
देखिए हाईकोर्ट, देखिए सीधी सी बात है, हम लोग संविधान और न्यायपालिका का सम्मान करने वाले हैं, करने वाले लोग हैं। आज न्यायपालिका ने आदेश दिया है, हम सम्मान करते हैं। कल वही सुप्रीम कोर्ट आदेश दे देगा, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, फिर आप क्या कहेंगे भाई माननीय सर्वोच्च न्यायालय तो देखिए, हम्म,
अभी का आदेश क्या है? अच्छा, एक एक अनुराग अनुराग जी, अभी अभी एक यही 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 रुकते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट का आदेश अभी आया नहीं है, अभी तो पिटीशन भी एक हफ्ते बाद, मतलब सुनवाई भी एक हफ्ते बाद होगी, तब तक तो हाई कोर्ट का आदेश मान्य रहेगा।
हम्म, हाँ।
हाई कोर्ट का आदेश क्या इशारा करता है?